आप सभी की जो टेस्ट सीरीज का जो क्रम चल रहा था समझने और समझाने का, तो उसी क्रम में फिर से आप सभी को आज इस क्लास में जो टेस्ट सीरीज प्रसूति एवं बाल रोग की है, तो आप सभी को पता होगा कि जो टेस्ट सीरीज़ है वो सभी आल टेस्ट सीरीज़ के फोल्डर में पड़ी हुई है और यह जो टेस्ट है आपका प्रसूति एवं बाल रोग का है और यह भी प्रसूति एवं बाल रोग की टेस्ट सीरीज़ के फोल्डर में है, जिसमें आप देखे होंगे कि दो टेस्ट सीरीज़ पहले से है और एक तीसरी टेस्ट सीरीज़ है जो कि बाद में आप सभी को दी गई है और बाकी की दो टेस्ट सीरीज़ पहले की दी गई थी तो उसको हमने समझाया भी था, पढ़ाया था। कोशिश करेंगे अगर समय सही रहा तो उन दो टेस्ट सीरीज़ को भी देखा जाएगा तो एक बार रिवाइज़ करा दिया जाएगा, लेकिन अभी जो फ़िलहाल है नई टेस्ट सीरीज़ को समझाने का क्रम है तो पहले इसी पे काम करते हैं, क्योंकि अभी स्वास्थ्य वृत्त में भी हमें कुछ अच्छा करना है, उसको कुछ हम इस तरह से बेसिक तैयार करने की कोशिश कर रहे हैं कि उसमें सारे जो हैं जो भी चीज़ें अगर छूटी हुई हैं तो उसको भी एक तरह से कंबाइन किया जाए। लेकिन प्रसूति का जो विषय है इससे प्रश्न ज़्यादा बनने की संभावना है और हमारे द्वारा जो टेस्ट सीरीज़ थ्री और फोर दिया गया है उसमें कोशिश ये की गई है कि कोई सेक्शन छूट ना जाए, क्योंकि उसमें हमने मेडिसिन को भी इन्वॉल्व किया है, जो दवाइयाँ हैं, फिर गर्भावस्था के जो चरण हैं, प्रसूति की जो देखभाल से रिलेटेड जो टॉपिक हैं, या प्रसवागार जो है वो पहले वाले टॉपिक में, पहले वाले टेस्ट में हमने इन्वॉल्व किया था, बताया भी था। तो आज हम इसमें सॉल्व करेंगे टेस्ट सीरीज़ थ्री को, देखेंगे कि किस हिसाब से कौन सी चीज़ें इसमें सम्मिलित हैं, कैसे आपको जवाब देना है, कैसे याद रखना है। तो इसमें जो पहला प्रश्न आ रहा है वह टीकाकरण से है, ताकि टीकाकरण ज़रूरी भी है और एक तरह से कह सकते हैं कि इससे बहुत सारे क्वेश्चन भी बनते हैं, लेकिन क्वेश्चन जो बनने वाले हैं वो ज़्यादातर शिशु और मातृ से ही है, क्योंकि बच्चे और जो माता है उसके ही टीकाकरण से रिलेटेड जो टॉपिक है इससे बनेगा। तो वैक्सीनेशन में जितने वैक्सीन होते हैं उनको बस आपको याद रखना है, समय याद रखना है कि कब वैक्सीनेशन होता है। तो आप अगर ये सारी चीज़ें आपको देखनी होगी तो प्रसूति एवं बाल रोग का जो स्टडी मटेरियल होगा उसमें दिया गया है, ठीक है, परिवार कल्याण से रिलेटेड चीज़ें दी गई हैं, वैक्सीनेशन की चीज़ें भी आपको वहाँ पे मिल जाएंगी। कह रहा है कि पहला प्रश्न कह रहा है गर्भावस्था के शुरुआत में कौन सा टीटी, टीटी का अगर फुल फॉर्म कहेंगे तो टिटेनस टॉक्साइड होता है, टॉक्साइड। तो टिटनेस टॉक्साइड की जो वैक्सीन होती है वह कह रहा है कि टीका लगवाना चाहिए शुरुआत में, कौन सा, गर्भावस्था के शुरुआत में कौन सा टीका लगवाना चाहिए। तो गर्भावस्था के शुरुआत की जब बात करिए तो T T one, T T one injection जो है गर्भावस्था के शुरुआत में लगनी चाहिए, ठीक है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे तो टीटी के बहुत सारे फॉर्म दिए हैं, लेकिन कौन कौन से टीटी लगते हैं, टीटी टू और टीटी का बूस्टर भी लगता है, ठीक है। तो शुरुआत में गर्भावस्था के टीटी वन लगाया जाता है, मतलब कि टिटनेस टॉक्साइड का लगवाया जाता है।
अगला अगर देखें, कह रहा है सोलह माह तथा उसके बाद प्रत्येक छः माह के अंतराल पर एक खुराक पाँच वर्ष की आयु तक किस टीके को लगाया जाता है? तो एक खुराक इसमें लगाना है पाँच वर्ष की आयु तक लगातार। तो आप अगर देखें तो विटामिन ही सब लिखा हुआ है, तो विटामिन का दो एम एल, मतलब कि विटामिन की दो एम एल की क्वांटिटी जो है सोलह माह तथा उसके बाद सोलह माह का अगर बच्चा हो गया तो उसके बाद छः माह के अंतराल में यह खुराक जो है पाँच वर्ष तक के बच्चे को लगना है हर छः महीने बाद, और उसकी मात्रा जो है दो एम एल लगनी है विटामिन ए की। ठीक है, अगला प्रश्न याद करिएगा, क्योंकि जो प्रश्न आपको समझने में दिक्कत होती है तो याद कर लेंगे तो दिक्कत थोड़ी कम हो जाएगी। पाँच से छः वर्ष की आयु के शिशु को इनमें से कौन सा टीका लगवाना चाहिए, ठीक है, या लगना चाहिए पाँच से छः वर्ष की आयु के शिशु को? तो मतलब इंजेक्शन तो बहुत सारे हैं, लेकिन इसमें जो दिए हुए हैं, जो टाइप दिए हैं, उन्हीं से चूज करना है। ठीक है, तो पाँच से छः वर्ष के आयु के शिशु को इनमें से कौन सा, अगर डीपीटी वन लग गया है, डीपीटी थ्री लग गया है, डीपीटी वन और डीपीटी थ्री लगा है, तभी हम डीपीटी टू का बूस्टर लगवाएंगे। ठीक है, ये चीज़ दिमाग में रखिएगा। तो प्रश्न इस तरह से भी हो सकता है ना, पाँच से छः वर्ष की आयु के बच्चे को यदि डीपीटी वन और डीपीटी थ्री लगा हुआ है तो कौन सा इंजेक्शन लगाना है, कौन सा टीका लगवाना है, तो डीपीटी टू का बूस्टर लगेगा। तो बूस्टर डोज जो है डीपीटी टू का लगना है, इस हिसाब से प्रश्न के हिसाब से आपको आंसर देना है। ऐसा नहीं कि बस पाँच से छः वर्ष की आयु को बस डीपीटी का बूस्टर ही लगा सकते हैं, ऐसा नहीं है। वहाँ पे जो प्रश्न पूछा उसके हिसाब से बताया जा रहा है। ठीक है, अगला प्रश्न अब देखिए आयुर्वेद में आइए, वो भी आयुर्वेद के आधार पर नहीं था लेकिन प्रसूति में इन्वॉल्व कर सकते हैं। कह रहा अष्टांग हृदयकार के मत से गर्भ प्रथम मास में एक सप्ताह के बाद कलल स्वरूप में रहता है। तो कलल स्वरूप में रहता है अव्यक्तावस्था। अव्यक्तावस्था, कलल स्वरूप का मतलब ऐसा स्वरूप जिसमें चीजें जो हैं बन नहीं रही हैं, ठीक है, बन नहीं रही हैं। तो कह रहा है कि मत से प्रथम मास में ना, पहले मास में जब गर्भ ठहरता है तो एक सप्ताह के बाद कलल स्वरूप अव्यक्तावस्था में रहता है, मतलब कि गर्भ जो है व्यक्त नहीं होता है, चीजें बन रही होती हैं लेकिन व्यक्त नहीं होता है, दिखाई महसूस नहीं होता है, अंग प्रत्यंग महसूस नहीं होते हैं। अगला कह रहा है कि महर्षि सुश्रुत एवं अष्टांग संग्रहकार के मत से प्रथम मास में गर्भ डैश हो जाता है। बार बार जब आप दिमाग में रखिएगा अष्टांग संग्रहकार थे, अष्टांग हृदयाकार थे, तो आप समझिएगा कि वो वाग्भट के बारे में ही कह रहा है। तो महर्षि सुश्रुत एवं अष्टांग संग्रहकार के मत से प्रथम मास में गर्भ डैश होता है तो कलल होता है। गर्भ कैसा होता है? कलल होता है। अभी जो बताया आपको अव्यक्तावस्था, मतलब कि चीजें जो हैं व्यक्त नहीं हो रही होती हैं गर्भ में।
अगला प्रश्न क्या रहा है कि तृतीय मास में गर्भ में इंद्रियाँ और डैश एक साथ ही उत्पन्न होते हैं। तो तृतीय मास में इंद्रियाँ और अंग, अंगावयव, अंगावयव का मतलब क्या है? अंग अवयव, अंग अवयव। तो अंगावयव का मतलब क्या है? अंग और अवयव, मतलब कि अंग तो बनते ही हैं, साथ ही साथ जो अंग प्रत्यंगों से रिलेटेड जो चीज़ें होती हैं वो भी बननी शुरू हो जाती हैं। तो तृतीय मास में आपको पहले से ही पता होगा ना, जब प्रेगनेंसी चेकअप होता है तो उसमें क्या किया जाता है, प्रेगनेंसी चेकअप चेकअप जब किया जाता है तीसरे माह में, तो उसमें धड़कन वगैरह जो है अगर आधुनिक के हिसाब से देखें तो तीसरे माह में ही दिखाई देता है, सुनाई देता है। तो तृतीय मास में गर्भ में इंद्रियाँ और अंगा अवयव जो है बन जाते हैं, ठीक है, अंग के जो अवयव हैं। अगला प्रश्न कह रहे सुश्रुत ने तीसरे मास में कौन से अंग प्रत्यंग का निर्माण विभाग सूक्ष्म कहा है? तो सभी का, दो हाथ, दो पैर और सिर। हम बार बार कहते हैं कि सिर जब बोला जाए ऐसे और जब ऐसे बोला जाए तो दोनों में विभिन्नता देखिए। यह जो है बाहरी, हमारे सर को बोला जा रहा है, बाहर जो, बाहर का जो सर है, लेकिन इसका मतलब जो होता है मस्तिष्क के निर्माण से, मतलब मस्तिष्क है, ठीक है, मस्तिष्क या दिमाग कह सकते हैं। तो कई जगह आप देखिए आयुर्वेद में ज़्यादातर ऐसे ही लिखा होगा, तो मतलब मस्तिष्क की बात हो रही है, आंतरिक सिर की बात की जा रही है, ठीक है। तो कहने का मतलब है सुश्रुत ने तीसरे मास में कौन से अंग प्रत्यंग का निर्माण विभाग सूक्ष्म कहा है? तो सभी, दो हाथ, दो पैर और सिर, सभी के निर्माण विभाग सूक्ष्म होते हैं, मतलब बहुत धीरे धीरे इनमें निर्माण होता है। तो आप इस पे सभी पे निशान लगाओगे, ठीक है। अगला प्रश्न फिर है, कह रहा है हारित ने तृतीय मास में किन अंगों, एक मिनट, हारित ने तृतीय मास में किन अंगों के प्रवर्धन का वर्णन किया है? किन अंगों के प्रवर्धन का वर्णन किया है? तो आप अगर देखें तो अ और ब, पाद और हस्त, अंगों के प्रवर्धन का अगर मतलब बोला जाए तो प्रवर्धन का मतलब विकास से है, ठीक है, या बदलाव से है। तो हारित ने तृतीय मास में बताया है कि पैर और हाथ, पाद और हस्त का मतलब क्या हुआ? पैर, पाद का मतलब पैर और हस्त का मतलब हाथ, इन दोनों में प्रवर्धन का वर्णन हारित करते हैं, तो इसलिए ऑप्शन लास्ट वाला सही होगा और ब। अगला कह रहा है चतुर्थ मास में सुश्रुत के अनुसार कौन से विभाग अस्पष्ट हो जाते हैं? चतुर्थ मास में सुश्रुत के अनुसार कौन से विभाग अस्पष्ट हो जाते हैं? तो विभागों की जो बात की जा रही है वो है अंग और प्रत्यंग। अगर देखें तो घ्राण नेत्र की बात करेंगे नहीं, सभी की नहीं होगी। तो सुश्रुत के अनुसार चतुर्थ मास में जो विभाग है, विभाग अस्पष्ट होने का मतलब सही से प्रतीत होने लगते हैं, तो वो अंग और प्रत्यंग है। जितने अंग प्रत्यंग हैं वो सही से प्रतीत होने लगते हैं। अगला हारित के मतानुसार पांचवें मास में गर्भ कैसा हो जाता है? तो हारित के मतानुसार गर्भ पांचवें मास में कैसा हो जाता है? सजीव हो जाता है। पांचवें मास में गर्भ कैसा हो जाता है? सजीव। हारित कहते हैं कि पांचवें मास में गर्भ सजीव होता है। ठीक है, यह हारित का कथन है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न कह रहा है, छठवें मास में गर्भ के बल एवं वर्ण का उपचय अन्य मासों की अपेक्षा कैसा होता है? तो उनका उपचय जो है अधिक होता है। उपचय और अपचय दोनों अलग-अलग प्रक्रिया है। उपचय का मतलब कह रहा है गर्भ, छठवें मास में गर्भ के बल, बल का मतलब आपको पता ही है शक्ति, वर्ण, रंग का उपचय अन्य मासों की अपेक्षा कैसा होता है, तो बदलाव की बात की जा रही है। अगला, अष्टांग षटकोट सा यहाँ पे लिख सकते हैं, ये अष्टांग संग्रह, अष्टांग संग्रह में छठवें मास में इनमें से किसकी उत्पत्ति मानी गई है? ठीक है, तो अष्टांग संग्रह में छठवें मास में सभी की उत्पत्ति मानी गई है, मतलब कि नख मतलब नाखून, रोम मतलब रोया, त्वक मतलब त्वचा, सभी जो है बदलाव होते हैं। तो अष्टांग संग्रह कार यहाँ पे लिख सकते हैं, अष्टांग संग्रह कार में छठवें मास में इनमें से किसकी उत्पत्ति मानी गई है? तो सभी के नाखून, रोएं और त्वचा, ये तीनों जो है विकसित होते हैं, उनकी उत्पत्ति होती है, ऐसा माना गया है। अगर पार्ट वाइज अगर देखें तो सभी काल में कुछ ना कुछ बदलाव हो रहा है। अब देखिए, कह रहा है महर्षि कश्यप ने षष्ठ मास में बल, वर्ण एवं अन्य किसकी वृद्धि का वर्णन किया। महर्षि कश्यप ने षष्ठ मास में बल, बल मतलब बताया ही है, वर्ण का मतलब रंग होता है, त्वचा के रंग का मतलब, तो किसका वृद्धि का वर्णन किया है? तो कश्यप बताते हैं कि अंतिम जो है षष्ठ मास में ओज की वृद्धि होती है। किसकी वृद्धि होती है? ओज की। तो ओज क्या है? एक तरह से सप्त धातुओं का एक तरह से उत्पाद है, तो ओज की वृद्धि हो जाती है महर्षि कश्यप के अनुसार छठवें माह में। यहाँ तक कि कई जगहों पे देखा भी गया है कि छठवें मास में भी जो नॉर्मल डिलीवरी है हो जाती है, बच्चा जीवित रह जाता है। बस आठवें मास में आचार्य कहते हैं कि आठवें मास में थोड़ी सी डिलीवरी करानी दिक्कत वाली हो जाए। बता रहे थे हम कि जो अष्टम मास है उसमें आचार्यों का कहना यह है कि प्रसव नहीं हो सकता है, क्योंकि उसमें क्या है, गर्भ को भी नुकसान होता है और माँ को भी नुकसान हो सकता है, मृत्यु हो सकती है, क्योंकि ओज का आदान प्रदान होता है, माता से बच्चे में ओज का प्रदान होता है और माता बच्चे से माता में ओज का आदान प्रदान होता है, तो मृत्यु हो सकती है। इसलिए अष्टम मास में आचार्यों ने वर्ज किया है। कह रहे कि सप्तम मास में कैसे भाव पुष्ट होते हैं, तो सभी भाव जो है सप्तम मास में पुष्ट होते हैं, सभी भाव, ये चीज़ याद रखिएगा, जितने भी भाव हैं सभी सप्तम मास में पुष्ट हो जाते हैं। मानसिक अवस्था की बात की जा रही है।
अब कह रहा है अष्टम मास में गर्भ की संपूर्णता के कारण किसके द्वारा ओज बार बार माता से गर्भ को आदान प्रदान होता रहता है। अब देखिए यही ओज की बात कह रहे थे कि अष्टम मास में ओज का आदान प्रदान होता है, इसलिए अगर प्रसव कराया जाए तो माँ और बच्चे की मृत्यु हो सकती है दोनों में से किसी एक का। तो किसके द्वारा होता है? रसहारी वाहिनियों के द्वारा। तो रसहारी वाहिनियां जो होती हैं वह ओज का आदान प्रदान करती हैं। तो रसहारी वाहिनियों को हम शॉर्ट में अगर समझना चाहें तो हम इसको प्लेसेंटा कह सकते हैं, समझ सकते हैं, या नाभिनाल कह सकते हैं। तो नाभिनाल से ही बच्चे और माँ में ओज का आदान प्रदान होता है अष्टम मास में। इसीलिए आचार्य कहते हैं अष्टम मास में अगर प्रसव कराया जाए तो मृत्यु हो सकती है दोनों में से किसी एक की। अगला देखिए, कह रहे सुश्रुत ने अष्टम मास में ओज को डैश कहा है। तो अब अष्टम मास में सुश्रुत ने ओज को अभी बताया ना आदान प्रदान हो रहा है, तो क्या है? अस्थिर है। क्या है? अस्थिर। तो ओज जो है अष्टम मास में अस्थिर है। अगला कहना हारित ने गर्भ को आठवें मास में किसका संयोग माना है? तो हारित ने गर्भ को आठवें मास में पाचकाग्नि का संयोग माना है। पाचकाग्नि किसको बोला जा रहा है? पाचकाग्नि जब भी बात करेंगे तो इसको कहते हैं जठराग्नि। पाचकाग्नि को जठराग्नि कहते हैं। यही पाचकाग्नि एक ही है जो जठराग्नि है। तो हारित ने गर्भ को आठवें मास में किसका संयोग माना है? जठराग्नि का, मतलब कि पाचकाग्नि का। अगला कह रहा भरद्वाज के मत से गर्भ में सर्वप्रथम किसकी उत्पत्ति होती है? किसी आचार्य को छोड़ा नहीं गया, सभी को सम्मिलित किया गया है ताकि सारी चीजें समझ में आए। भरद्वाज के मत से गर्भ में सर्वप्रथम किसकी उत्पत्ति होती है? तो भरद्वाज कहते हैं सिर की उत्पत्ति होती है। ठीक है, लगभग सभी आचार्यों का मत है, लेकिन कुछ आचार्य अलग थलग पड़े हुए हैं इस चीज को लेकर के, लेकिन ज्यादातर अधिकांशतः अगर आचार्य मत न हो तो आप ये बता सकते हैं सिर का ही निर्माण होता है। अगला कह रहे हैं शुक्रार्तव को वहां की अत्यंत बढ़ी हुई वायु जितने अधिक भागों में विभक्त करती है उतनी ही संतानें उत्पन्न होती हैं, यह किसके विषय में कहा गया है? ये वहां का जो शब्द है इसके लिए प्रश्न है कि शुक्रार्तव, शुक्रार्तव मतलब शुक्र और आर्तव वहां की बढ़ी हुई वायु को जितने भागों में विभक्त करेगी वह उतनी संतानें उत्पन्न करेगा, किसके विषय में कहा गया है? तो वह बहुपत्यता के विषय में कहा गया। बहुपत्यता को हम क्या बोलते हैं? मल्टीपल, मल्टीपल प्रेगनेंसी। कभी-कभी ऐसा होता है कि माता जो है जुड़वा या कह सकते हैं कि दो तीन बच्चों को का गर्भ जो है धारण कर लेती है, तो उसे मल्टीपल प्रेगनेंसी कहा जाता है। तो आचार्यों का मत यह है कि शुक्र और आर्तव को गर्भ में बढ़ी हुई वायु जो है, गर्भ की जो वायु होती है वह विभाजित कर देती है, जितने भी भाग में विभाजित करेगी उतनी संतानें उत्पन्न होंगी, ऐसा आचार्य मानते हैं। तो उसे ही बहुपत्यता कहते हैं या मल्टीपल प्रेगनेंसी कहते हैं। अगला कह रहा अष्टांग संग्रह और अष्टांग हृदयकार ने वायु की प्रधानता द्वारा किसके खंडों में विभाग होने की बात कही है? तो वायु के द्वारा शुक्रार्तव, अभी बताया गया शुक्र और आर्तव, जो पुरुष का शुक्र है और महिला का जो आर्तव है, जिसको हम यहाँ पे स्त्री बीज से समझ सकते हैं, तो महिला का जो स्त्री बीज है और पुरुष का जो शुक्र है वो बढ़ी हुई वायु प्रधानता के कारण विभाजित हो जाता है। और आपको जब क्लास आप अटेंड किए होंगे तो आपको बताया होगा, बताया गया होगा कि जैसे जब निषेचन होता है तो जिस भाग में अगर यहाँ पे आर्तव ज़्यादा है और यहाँ पे शुक्र जा, शुक्र कम हो जा रहा है, तो जिस हिस्से में माँ का अंश ज़्यादा होगा वैसी संतति उत्पन्न होगी। आर्तव ज़्यादा है इसमें तो ये किसकी उत्पत्ति होगी? पुत्री की। और उसी तरह यदि शुक्र ज़्यादा है और आर्तव कम है तो किसकी उत्पत्ति होगी? पुत्र की। तो यही विभाजन की बात कह रहा है कि इस हिसाब से विभाजित होता है खंडों में अलग अलग, तो शुक्रार्तव विभाजित होता है, ये चीज दिमाग में रखना है। अगला कह रहा है रक्त की अधिकता से किसकी उत्पत्ति होती है? अभी बताया, फिर उसी तरह का आंसर हो गया। रक्त की उत्पत्ति, रक्त की अधिकता से किसकी उत्पत्ति होगी? पुत्री की। और वही अगर शुक्र का बात होता तो शुक्र से पुत्र की उत्पत्ति होती। आगे प्रश्न हो सकता है, दिया भी है, शुक्र की अधिकता से किसकी उत्पत्ति होती है? तो शुक्र की अधिकता से पुत्र की उत्पत्ति होती है। अभी हमने आपको समझाया भी कैसे, ठीक है। उसी तरह से अष्टांग संग्रहकार ने गर्भ में किस विकार को पैत्तिक विकार माना है? तो किस विकार को पैत्तिक विकार माना है? दोनों को, खलित और पैंगल्य को। तो खलित का मतलब बाल झड़ना, खलित का मतलब कई बार बताया गया है, बाल झड़ना, बाल झड़ने को खलित कहते हैं। और पालित्य अगर कहा जाए तो बाल पकना, और पैंगल्य अगर बोला जाए तो पैंगल्य का मतलब पित्तवर्ण। पैंगल्य जो है विकलांगता से नहीं मतलब है, पित्तवर्ण से मतलब है पीला शरीर हो जाता है। तो इस तरह की दो विविधताएं दिखती हैं जब पैत्तिक विकार होता है, पित्त बढ़ता है बच्चे में तो। तो इसलिए दोनों चीजें जो हैं, मतलब कि माँ में जब पित्त विकार होगा तो बच्चे में ये चीजें बढ़ेंगी, गर्भ में बढ़ेगा, ठीक है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न कह रहा है गर्भ में त्रिदोषज के सेवन से कैसे विकार होते हैं? तो त्रिदोषों के सेवन से जो विकार होते हैं वो मिश्र होंगे, क्योंकि त्रिदोषज कह रहा है ना सन्निपातिक है, तो विकार भी इन दोष के हिसाब से विभिन्न प्रकार के होंगे, ऐसा आचार्य मानते हैं। अगला कह रहे हैं इनमें से सद्योगृहित गर्भा के लक्षण कौन से हैं? सद्योगृहित गर्भा का मतलब क्या है? ऐसे लक्षण जो क्या है, बस महिला जो है समझ सकती है, ऐसे लक्षण को सदगृहिता के अंतर्गत रखा गया है। तो इसमें से कौन से लक्षण? तो गौरव, शरीर का भारीपन, निष्ठीवन का मतलब जी मिचलाना, निष्ठीवन का, निष्ठीवन का मतलब क्या है? जी मिचलाना, जी मिचलाना और हृदय प्रदेश में वेदना, मतलब कि हृदय वाले क्षेत्र में दर्द भी महसूस हो सकता है। और इसका मतलब क्या है, शरीर का भारीपन। तो इस तरह से अगर देखा जाए तो सभी जो हैं सद्योगृहीत गर्भा के लक्षण के अंतर्गत आते हैं, जो कि महिला बस जिस लक्षण को समझ सकती है, या बाहर भी व्यक्त हो सकता है, तो बाहर में व्यक्त गर्भा बोला गया है। कह रहे हैं इनमें से व्यक्त गर्भा के लक्षण कौन है। व्यक्त गर्भा के लक्षण का मतलब कि जो महिला शरीर से व्यक्त होता है, ठीक है। तो कह रहा है कि कौन से लक्षण होंगे, तो इसमें भी देखिए तो सभी हो जाएंगे, शरीर का भारीपन, अन्न की अनिच्छा, स्तनों के मुख में कालापन, ठीक है, स्तनों के मुख में कालापन, तो ये सभी जो है व्यक्त गर्भा के लक्षण हो जाएंगे। अगला कह रहा है महर्षि चरक एवं कश्यप ने मासानुमासिक गर्भ वृद्धि के साथ होने वाले चतुर्थ से किस मास में गर्भिणी के परिवर्तनों का उल्लेख किया है। तो किस मास से किस मास तक की बात हो रही है, तो सप्तम मास तक। तो महर्षि चरक और कश्यप ने मासानुमासिक गर्भ की वृद्धि के विषय में होने वाले जो चतुर्थ मास है उससे लेकर के सप्तम मास तक का उल्लेख किया है दोनों आचार्यों ने। अगला प्रश्न कह रहा है चतुर्थ मास में गर्भिणी के शरीर में विशेषता क्या आ जाती है। यहाँ पे किसी आचार्य का कथन नहीं है, तो गुरुता आती है। क्या आती है? गुरुता। तो गुरुता, बृहदता जो है वो अलग चीज है, किधर से भी शरीर बढ़े उससे नहीं मतलब है। गुरुता का मतलब शरीर में भारीपन आ जाता है, शरीर गौरवशील हो जाता है। तो चतुर्थ मास में गर्भिणी के शरीर में विशेषता आ जाती है गुरुता। अगला कह रहा पंचम मास में गर्भिणी कैसी हो जाती है। तो पंचम मास में गर्भिणी जो है वह अगर बोले तो स्थूल और कृश, मतलब कि मोटापा भी हो सकता है, पतलापन भी हो सकता है, शरीर कमजोर भी हो सकता है। तो दोनों चीजें जो हैं पंचम मास में गर्भिणी के शरीर में हो सकता है। एक मिनट, पंचम मास में गर्भिणी कैसी हो जाती है, तो पंचम मास में गर्भिणी जो है कृश होती है, स्थूलता तो होगी नहीं क्योंकि शरीर कमजोर हो रहा है ना, तो इसलिए महिला जो है कृश होती है। तो कृश बाद में दिमाग में रखना है कि पंचम मास में गर्भिणी कैसी हो जाती है, कृश होती है। दोनों नहीं होगा, स्थूलता नहीं होगी। अब कह रहे हैं षष्ठ मास में गर्भिणी को किसकी हानि होती है, तो षष्ठ मास में गर्भिणी को हानि होती है बल और वर्ण की। बल और वर्ण के मतलब चेहरे का जो रंग है उतर जाता है और बल कम हो जाता है। किस मास में? षष्ठ मास में, मतलब कि छठवें महीने में। अगला प्रश्न कह रहा है कि गर्भ एवं स्वयं का हृदय इस प्रकार दो हृदय होने के कारण स्त्री क्या कहलाती है, तो स्त्री कहलाती है दो हृदय। क्या कहलाती है? दो हृदयनी। क्या कहलाती है? दो हृदयनी भी कहते हैं, और कई जगह आचार्यों का उल्लेख मिलता है दो हृदया, दो हृदया, कई जगह दो हृदया भी मिलता है, तो दो हृदया अगर आए, दो हृदनी आए, तो आप दोनों पे सही का निशान लगा सकते हो। तो गर्भ एवं स्वयं स्वयं का हृदय, इस प्रकार दो हृदय होने के कारण स्त्री क्या कहलाती है। कई बार बता चुके हैं, दो हृदय के लक्षण भी बताए गए होंगे कि महिला जो भी खाने के लिए मांगती है तो उसे वो खाने के लिए देना चाहिए, क्योंकि वह महिला का मन नहीं होता है, उसके शिशु का मन होता है। ठीक है, क्योंकि महिला पहले कुछ और पसंद कर रही थी, लेकिन जैसे ही गर्भ ठहरता है तो उसका मन किसी और चीज़ों को खाने का करता है, तो वो दो हृदय का मन होता है। कह रहा है महर्षि सुश्रुत के अनुसार दौहृद का काल कौन सा मास है? तो दौहृद काल किस मास को सुश्रुत ने कहा है? चतुर्थ मास को। मतलब कि आचार्य सुश्रुत मानते हैं कि चौथे महीने में महिला जो है दौहृदया हो जाती है, मतलब उसकी संवेदनाएं गर्भ को मिलेंगी और गर्भ की संवेदनाएं माँ जो है समझेंगी, इस हिसाब से। अगला प्रश्न कह रहा है महर्षि कश्यप के अनुसार जो अन्नपान स्त्री सेवन करती है वही गर्भ को डैश होते हैं। तो वही गर्भ को क्या होते हैं? सात में होते हैं। सात में का मतलब क्या है? उसके शरीर के अनुसार वह उसको अच्छे लगते हैं या उसका पोषण करते हैं। ठीक है, मतलब कि एक तरह से को हम अनुकूल शब्द सही होगा, साथ में का मतलब कि उसके लिए अनुकूल होते हैं, नुकसान नहीं करेंगे। तो कश्यप के अनुसार जो अन्नपान स्त्री सेवन करती है वही गर्भ को साथ में होते हैं, मतलब कि जैसा स्त्री खाएगी उसी तरह का जो है शिशु को प्रभाव पड़ेगा। इसलिए बच्चे के हिसाब से, शिशु के हिसाब से या गर्भ के हिसाब से माँ को सेवन करना चाहिए। अब कह रहा है कि सुश्रुत तथा वाग्भट होता है, थोड़ा सा सही कर लीजिएगा, सुश्रुत तथा वाग्भट ने किन विशिष्ट लक्षणों का वर्णन नहीं किया है? तो सुश्रुत तथा वाग्भट ने गर्भसंग लक्षणों का वर्णन जो है नहीं किया है, बाकी गर्भ विकृति का किया ही है, गर्भसंग चिकित्सा का किया है, बस गर्भसंग का नहीं किया है। ठीक है, अगला, शुक्रस्थ वायु के कारण, शुक्रस्थ वायु के कारण भी किसके होने का उल्लेख है? तो शुक्रस्थ वायु के कारण जो उल्लेख है वो गर्भसंग का है, गर्भसंग का। तो शुक्रस्थ वायु के कारण भी किसके होने का उल्लेख है? तो वह है गर्भसंग का। अगला कह रहे गर्भसंग में योनि का धूपन किससे करने को कहा गया है? गर्भसंग में योनि का धूपन जो है कृष्ण सर्प केचुल से करने का है, मतलब कि काले सांप के केचुल से जो है धूपन करने के लिए बोला गया है, गर्भसंग की बात कही गई है। तो फिर कह रहा है पोतकी मूल कल्क को, अब देखिए औषधि से संबंधित प्रश्न है। पोतकी मूल एक औषध है, पोतकी, उसकी जड़ का कल्क, कल्क का चूर्ण भी कह सकते हैं, पानी के साथ पीसेंगे तो कल्क हो जाएगा। कल्क को तिल के साथ मिलाकर योनि के अंदर लेप करने से स्त्री डैश करती है, तो स्त्री जो है वह सुखपूर्वक प्रसव करती है। क्या करती है? सुखपूर्वक प्रसव करती है। तो पोतकी मूल के कल्क और तिल को साथ में लेकर के पीस करके योनि के अंदर लेप करने से स्त्री जो है सही से प्रसव करती है, ऐसा आचार्यों ने चिकित्सा के अंतर्गत बताया है। एक और औषधि है, कह रहा मातुलुंग। मातुलुंग भी एक औषधि है, उसकी जड़ तथा मधुक किसके साथ पीने से स्त्री सुखपूर्वक प्रसव करती है? तो ज़्यादातर स्नेह में घृत का ही उल्लेख होता है, तो घी के साथ पीने से स्त्री जो है सुखपूर्वक प्रसव करती है, नॉर्मल डिलीवरी के लिए बताया जा रहा है। उनतालीसवां प्रश्न कह रहा है कि गर्भ प्रसव के पश्चात डैश का वर्णन सभी आचार्यों ने किया है। तो गर्भ प्रसव के पश्चात सभी आचार्यों ने अपरापतन का जो है वर्णन किया। अपरापतन भी होता है, अपरापातन भी होता है, लेकिन अपरापतन का मतलब यह है कि जब प्रसव हो जाता है तो नाभि नाल को बाहर निकालना चाहिए, नहीं तो उससे भी व्याधियां होती हैं। अपरापातन की बात की गई है। फिर देखिए कह रहा है अपरावात मूत्र पुरुष आदि, अपरावात मूत्र पुरुष आदि सभी बहिर्मार्ग से निकलने वाले डैश को अंदर रोक देती है। तो अपरा जो है वात के अंतर्गत सभी जो बहिर्मार्ग से निकलने वाले जो है मल, सभी मलों को क्या करती है? रोक देती है। ठीक है, अगला प्रश्न कह रहा महर्षि सुश्रुत ने अपरापतन विधि, अपरापतन विधि का वर्णन अपनी संहिता में किन स्थानों पर किया है? किन स्थानों पर किया है? कितने स्थानों पर किया है लिख सकते हैं, कितने स्थानों पर किया है। महर्षि सुश्रुत ने अपरापतन विधि का वर्णन अपनी संहिता में कितने स्थानों पर किया है? तो वह जो है दो स्थानों पर किया है। कहाँ किया है? दो स्थानों पर। ठीक है, अगला कह रहा है सुश्रुत संहिता में, अभी देखिए फिर उसी प्रश्न से रिलेट करके है, सुश्रुत संहिता में जिन दो स्थानों पर अपरापतन का वर्णन किया गया है वो है, किन दो स्थानों पर सुश्रुत संहिता में किन दो स्थानों पर अपरापतन का वर्णन किया गया है? तो एक शरीर स्थान पे वर्णन किया गया है और एक चिकित्सा स्थान पे। चरक में भी यही मिलता है, चरक संहिता में भी यही चीज ऐसे मिलती है। तो ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, केवल अ और ब। तो शरीर स्थान में भी उल्लेख है और चिकित्सा स्थान में भी सुश्रुत संहिता में ये दोनों का उल्लेख मिलता है। उसी तरह से इनमें से किन औषधियों का प्रयोग योनि का धूपन करने हेतु बताया गया है? इनमें से किन औषधियों का प्रयोग योनि का धूपन करने के लिए बताया गया है? तो वह है सभी, भोजपत्र, गुगलू, काचमणि, इन सब का धूपन कर सकते हैं, योनि का धूपन करने के लिए बताया गया है। ठीक है, अगला कह रहे योनि में लेपन या पूरण करने के लिए इनमें से किन औषधियों का उल्लेख किया गया? तो लेपन तो आपको पता है, पूरण का मतलब उसमें भर देना है या डालना है, ठीक है। तो कटुकालाबू, जालिनी और निम्बक सभी का, ये तीनों का प्रयोग कर सकते हैं, इसके अतिरिक्त भी हैं, लेकिन अगर इनमें से आए तो आप समझिएगा योनि में लेपन और पूरण का काम है, तो इसमें जो ऑप्शन सभी है वह सही है, ठीक है। अगला कह रहा है किस हाथ से नाल का अपहरण करने की बात आचार्यों ने की है? तो हाथ की जब बात की जाएगी तो हाथ क्या है, सही होना चाहिए, नाखून उसमें बड़े नहीं होने चाहिए, साफ सुथरा होना चाहिए। तो इस तरह से अगर हम बोलें तो कटे हुए नाखून वाले स्निग्ध हाथ और रुक्ष एवं नाखून वाले हाथ, तो ये होगा कटे हुए नाखून वाले स्निग्ध हाथ, मतलब मुलायम हाथ से हाथ पे स्नेह का लेप भी कर सकते हैं और नाखून नहीं होने चाहिए, उससे ही हमें अपहरण करना चाहिए नाल का, मतलब कि बाहर निकालने के लिए बात हो रही है नाल का। अब अगला कह रहा है प्रजाता स्त्री को अस्थापन बस्ती देने के, देने से किस दोष की वृद्धि हो जाती है? जिसने जन्म दे दिया है और उसे अगर अस्थापन बस्ती दी जा रही है तो किसका दोष उत्पन्न होगा? आम दोष का। आम दोष जो है पाचन से संबंधित विकार है। अगला कह रहा है सूतिका को नस्य देने से कौन से उपद्रव हो जाते हैं? अब सूतिका को नस्य देने का मतलब क्या है? नाक में औषधि अगर प्रवेश कराई जा रही है तो कौन सा उपद्रव होगा? तो सभी, सभी जो उपद्रव है सूतिका को अगर नस्य दिया जाएगा तो सभी उपद्रव हो जाएंगे। अगला कह रहा है गर्भ वृद्धि के कारण कृश होने, सभी शरीर की धातुओं के शिथिल होने तथा प्रवाहन की वेदना में लाभ किसके द्वारा होता है? तो गर्भ वृद्धि के कारण कृश होने, कृश का मतलब पतला होने, सभी शारीरिक धातुओं के शिथिल होने, मतलब कि धातु जो है शरीर की वो जिस तरह से थी उस तरह से कार्य नहीं कर रही हैं, और तथा प्रवाहन की वेदना, प्रवाहन की वेदना जब प्रसव हो रहा है तो उसमें जो दर्द हो रहा है तो उनके लिए लाभ क्या होगा? तो सूतिका परिचर्या का प्रयोग करके, मतलब कि सूतिका जो परिचर्या करेगी उसका प्रयोग करके सब चीज़ों में हम लाभ प्राप्त कर सकते हैं। चाहे गर्भ की देखभाल हो गई, मतलब कि गर्भिणी की देखभाल हो गई, उसकी चिकित्सा हो गई, उसके खान पान की व्यवस्था हो गई। अगला प्रश्न देखिए, कह रहा है कि सूतिका व्याधियों की क्या उत्तम औषधि है? तो सूतिका व्याधियों की जो उत्तम औषधि है वो है निदान परिवर्जन, ठीक है, निदान परिवर्जन। निदान परिवर्जन का मतलब क्या है? रोग के कारण का पता लगा करके उनकी चिकित्सा करना, ठीक है। अगला और अंतिम प्रश्न कह रहा है महर्षि काश्यप ने सूतिका को होने वाली कितनी विशिष्ट व्याधियों का वर्णन किया है? तो सूतिका को होने वाली जो व्याधियां हैं वह साठ हैं। महर्षि काश्यप के अनुसार जो सूतिका को होने वाली व्याधियां हैं वह साठ हैं। लगभग चौंसठ व्याधियों का उल्लेख किया गया है, लेकिन मुख्यतः जो है वो साठ व्याधियां ही जो है सम्मिलित की गई हैं। ठीक है, तो इस हिसाब से जो टेस्ट सीरीज जो प्रसूति का तीसरा जो टेस्ट सीरीज था उसको इस हिसाब से हमने आपको समझाया। आज आपको टेस्ट सीरीज जो फोर है वो भी दे दिया जाएगा। आ, तो हम बता रहे थे कि जो टेस्ट सीरीज फोर है वो भी आज आप सभी को दे दिया जाएगा। और जैसा कि आप सभी को पता है कि आज महाशिवरात्रि है, तो भगवान भोलेनाथ आप सभी पे असीम कृपा करें ताकि आप जो आयुर्वेद स्टाफ नर्स बनने का सपना लेकर के हमसे जुड़े हैं वो जल्दी ही पूरा हो जाए। तो सभी को शुभकामनाएं हमारी, लेकिन शुभकामनाओं से काम नहीं चलेगा, इसके साथ आप प्रयासरत रहिए, तैयारी करते रहिए, तैयारी में जुटे रहिए। हम भी तैयारी कर रहे हैं आपके लिए। तैयारी हमारी ऐसी है कि आपको हम चाहते हैं कि कोई भी चीज़ छूटे ना, उसके लिए हम लोग लगे हुए हैं और लगातार आपके जो स्टडी मटेरियल है उसकी व्यवस्था कराई जा रही है।